परमात्मा सत्वरूप है, परमात्मा चित्वरूप है, और परमात्मा आनंद घन है, भगवान सत्थ है सत्य माने सत्थ द्यान से सुनना, परमात्मा आदि मध्यान पर सत्य है, पहले सत्य था, मध्य में सत्य है, और कभी नहीं होने वाला अन्त भी सत्य है, बोलो जै स्री कृष्णा, बाब से बोलो ना जै स्री कृष्णा, परमात्मा चित्वरूप है, चित्व कहते हैं प्रकाश को, अब हम लोगों को तुम प्रकाश से ये न साब कता करनी है, हेलोजन लगवाओ, भागवत कता करेंगे, टूब लाट लगवाओ, और ऐसी रोसनी आनी जैया सीथी भागव जी पर पहुँचे, कभी कुछ देखना हो, कुछ पढ़ना हो, तो साब रोसनी तो चाहिए, लेकिन परमात्मा को किसी से रोसनी लेने की जरूप नहीं है, जगत प्रकाश से प्रकाश करामू, शारी दुनिया को प्रकाश वही देता है, सूर्ज में रोसनी, चंद्रमा में शाहितल्य, यह सम उसी के द्वारा तो प्रदत्त है, क्योंकि वो चित शरूप है, वो चित है, और भगवान का तीसरा नामे आनंद, परमात्मा आनंद है, आनंद की तो बड़ी विचत्र बड़ी पवित्र बड़ी अद्वुत परिभास है, वैसे हम लोगों ने तो बड़ी खाये बोले आनंद आगा, बर्गर खाया बोले आनंद आगा, फ्लाने मिया के दुकान की चाय पी बोले आनंद आगा, यह आनंद है, यह तो जीज़ के सौवत है, फालतू, आनन्द तो केबल केबल और केबल मेरा गोविंद है और आनन्द कुछ है ही नहीं आनन्द राम है आनन्द कृष्ण है आनन्द परमात्मा है दुनिया का कोई भी पदार्थ आनन्द नहीं दे सकता आनन्द तो केबल तुम्हें आनन्द ही दे सकता है जो आनन्द है वो आनन्द प्रदान करेगा जो आनन्द सिंद सुकुराशी सी करते तही लोक सुपाशी सो सुकधाम राम असनामा असिर लोक दाय कविस रामा तो आनन्द का सिंदु है वो परमात्मा आनन्द का सिंदु है गोविंद इसलिए जब कुष्ण जन्म आता है चतुर्त दिवस भागवत कता में तो हम लोग सम मिलके गाते हैं नंद घर आनंद भयो जैकन है नंद घर छोरा भयो जैकन है लालकी तो नहीं बोलते नंद घर कुष्ण भयो जैकन है लालकी तो नहीं बोलते नंद घर लाला भयो जैकनिया लाल की तो नहीं बोलते नंद घर आनंद भयो क्योंकि आनंद स्वेम कृष्णन है आनंद स्वेम परमात्मा है अबद घर आनंद भयो जैकनिया लाल की अबद घर आनंद भयो जैर गुबर राम की आनंद परमात्मा है और विश्वत पत्यां देहे तबे बड़ी विच्चत्र बात है वो जरासी ध्रकुटी को टेड़ी कर जरासम मुश्कुरा दे तो दुनिया बन दी है उसकी मुश्कुराने से ही तो हम लोग बने यह जो नए नए मॉडल दिखाई देते हैं कोई गोरा है तो छाती तानके चलना है हम तो गोरे हैं कोई काला है तो वो पौडर रगड़ रहा है हम भी गोरे हो जाए कोई ठिगना है तो लटक कर लंबा होना चाहता है कोई बहुत लंबा है तो सोचता है इतना क्यों हो गया ये सब जो नेने माडल बनते हैं उसके हसने से बनते है ये रचना उसकी है और वो घंभीर होता है तो सबका पालन हो जाता है साम को रोज एकांत में बैट कर वो सोचता है कोई भूका तो नहीं रहा सबको देता है, सबको प्रदान करता है और वो जिरासी ध्रकुटी को टेड़ी कर ले महाराज तो तुम्हारा बिग्यान फिग्यान धरा रह जाता है पंद्रे मिनट की सुनामी में तवाही आ जाती है सब गोशना धरी की धरी रह जाती है तो विशोत पत्तियाद है तबे विशो की उत्ति विशो का पालन विशो का ले इसका एक मात रहे तू वो परमात्मा है और तापत रहे विनाश आया तीनों प्रकार के तापों का नाश करने के लिए तीन प्रकार के पाप होते हैं तीन प्रकार के ताप होते हैं दैहिक दैविक भोतिक तापा राम राज्य काहू नहीं व्यापा आध्यात्मिक आधि दैविक आधि भोतिक तीन ताप होते हैं और मर्सा वाचा कर्मना तीन पाप होते हैं तो तीनों पाप और तीनों तापों को निष्ट करने के लिए हम स्री कृष्णा बयम नमह स्री प्रणाम करते हैं भागवत के प्रधान प्रतिपाद्य मेरे गोविंद स्री कृष्ण है न इसलिए उनकी बंदना कि और भागवत के मुख्य वक्ता तो परमहनसर सिरोमनी भगवान शुकदेव जी महराज है इसलिए शुकदेव जी के चरणों में बंदन किया कियम प्रब्रजन्तमन पेतम पेतकृत्यम दोईपाएनो विरह खातना आजुहाव पत्रेतितन्मयतया तरमो भिनेदो तमसर्भवू तरदयम मुनिमान तो उस्मी बगवान शुकदेव स्वामी जिन्हों ने 12 बर्षों तक मात्री गर्भवे निवास किया और अभी नामकर्ण भी नहीं हुआ जातकर मसंसकार भी नहीं हुआ उपने नसंसकार भी नहीं हुआ अनुपेत मपेत कृत्यम जो जन्म लेते ही सीधे परमहनस बनकर के बनकी और प्रस्थान कर गए पुत्र पुत्र कहकर वेदव्यास ने उनको रोप कर लाने का प्रियास किया ब्रक्षों ने जबाब दिया ऐसे सर्भ भूत हरदे भगवान स्री शुकदेव स्वामी के चर्णों में हम बार बार नमन और प्रनाम करते हैं रूप से एकत करते हैं वैसे ही पुरानों के लिए सबसे उत्तम जगे माना गया है नई मिशारन्य आठासी हजार अब्रहमन संत बिराजमान थे उन्हें हम सौनकादी रिशियों के नाम से जानते हैं वहां सूत जी का आगमन हुआ और सूत जी ने उनको बड़ी संदर भागवत के महत्मे की कता सुनाई जिस भागवत महत्मे में दुन्दकारी की मुक्ति का प्रसंग गोकरन के बचित्तर व्याक्यान की कता और सुनत कुमारों के माद्यम से नारजी को लक्ष करके भक्ति ग्यान वईरागी की मुक्ति के लिए उनके सरीर की रुगना वस्था को दूर करके उनको पुष्ट बनाने के लिए भागवत की कता करने की बचित्तर व्याक्या की गई और अन्तमे कहां स्रीमत भागवतम सास्तर मुक्ति दाने न गर्जती ये भागवत सास्तर मुक्ति देने के लिए गर्जना करता है दुनिया में एक भी ग्रंथ ऐसा नहीं है जो ये दावे से बोले कि मेरी सरन में आओ मैं तुम्हें मुक्षब प्रदान करूंगा केवल विश्वका स्रीमत भागवत सास्तर ही ऐसा है जो गर्जना करके कहता है कि मेरी सरन में आओ मैं तुम्हें मुक्ति प्रदान कर सकता हूँ लेकिन सरन में तो तुम्हें आना पड़ेगा लेकिन स्रोता बनकर के आओ स्रोता का मतलब होता है सुनना सुनने का मतलब होता है पीना स्रोता तीन प्रकार के होते हैं प्रेम से बोलो जैसरी कृष्ण बड़ा ढीला बोलते हैं जैसरी कृष्ण वैसे एकांदसी भी है, आज कई लोग एकांदसी बृत भी करते है, बृत हम पर तो कोई काम है नहीं मारा, जब देखो जब जैसी कृष्णा, सुवेरे से एक सेव खाया है खाली, आदा गिलास दूद पिया है, हैं, हम तो बृत करते हैं, एकांदसी बृत रख रखा है हमने और आप तो प्रेम से भोजन पाके आए हो, ब्यास गद्दी पर बैठ के हर दाई मिनट में जासी कृष्णा, अरे पैट्रोल हो, तब तो गाली चलती है, बिना पैट्रोल के चलती है, लेकिन आप लोग के चेहरे को देखकर ऐसा तो नहीं लगता कि फलार कोछ अलका की मतलो ठीक ठाक चकाचक हुआ ऐसा लग रहा है, पर बोलने में कंजूसी क्यों करते हो जरा भाव से बोलो न जैसरी कृष्णा, एक सुनार थे और सत्संग प्रेमी थे, संतों के चरणों में उनकी बड़ी निष्ठा सी, कोई कोई सत्संग में बड़े प्रियो होते हैं, किस भी महापुरुस का कथा हो सत्संग हो तो बे सुनने को जाते थे, सुनार थे, और सुन कारने बड़ी संदर दो प्रतिमा बनाई, अदबो तो प्रतिमा बनाई दो, एकदम बसिष्ट जी की प्रतिमा ऐसे बसिष्ट जी बैठें, और 40-40 किलो की दो प्रतिमा बनाई, नुम लोगानंका क्यादा मैं सनार बोले एक 500 रुपे की एक 500 जार की लोग बोले पैचास जार की में सोना लगाए क्या ना दोनों पीतल की है जृट नहीं बोलूगा दोनों पीतल की है में साथ और दोनों का वजन भी बराबर है 40 40 केजी की दोनों मूर्ती हैं बिलकुल बिशुक्त पीतल है एक रत्ती भी सोना नहीं है पर इसमें एक मूर्ती है 500 रुपे की एक है 50,000 की बोले ये आपको वताना है क्वोंसी ये बताइजा मैंने तो दो मूर्ती बना दी अब आप च्छाटी है पचास हजार की कौन सी पांसव रुपे की कौन सी अब कोई आके तरा जूसे तोल कर देखे कोई उल्टी सीधी करके तिर्ची करके देखे मूर्ती को बोले भाई या यह तो बराबर की हैं कुछ हो नाक कान आख नाक सब बराबर लग रहें कोई अंतर भी नहीं है फिर इतना मुल्ली में अंतर कैसी है मारी समझ में नहीं आता एक महत्मा जी बोले स्वरनकार बड़ा सत्संग प्रेमी है महत्मा जी आकर के भील्ड में खड़े होके बोलो क्यों स्वरनकार जी आपकी मूर्ती की मैं परिक्षा ले सकता हूँ ले लो साब मात्मा जी ने सुतली हाथ में ली सुतली समस्ते है हाँ तो बरेली तो है कोई अमेरिका थोड़े है बोलो जैसरी करें हाँ सुतली भी नहीं समझेंगे मातमा जी ने सुतली हाथ में ली और ऐसे उसको गीले के हाथ से बढ़ करके लंबी कर दी और एक मूरती के काओन में सुतली को डाला इहर से ऐसे पार निकल गए सुतली मातमा जी बोले ये पांस सौर रुपे की है बरो बरसाब एकडम ठीक ने है आग फिर सुतली को महत्मा जी ने ऐसे करके और दूसरी मुर्ती के कान में डाला तो कान तो पार था ही नहीं ऐसे सुतली गई यहां और यहां आकर ऐसे मुड़ गई मुड़कर सीधी पेट में चली गई बोले यह पचास हजार की है बोले एक दम सही बोलना है आप बोले मैं सिर्फ ये बताना चाहता था कि सुनना दो प्रकार का इधर से सुना इधर से निकल गया ये हो गए सरोता या सोता लेकिन सुनकर के जीवन में जो उतार लेवे बहुते सचे सरोता है जो जीवन में उतर जाए भागवत में लिखा है कभी कभी केबल सुनने से असर नहीं हो पाता मैं कितने लोगों को जानता हूँ जिरों ने सेकड़ भागवत सुन ली हाँ उनकी सुनी उनकी सुनी उनकी सुनी ठाकुर जी की सुनी इनकी सुनी लेकिन वहीं के वही है ना तो क्रोध कम हुआ ना काम कम हुआ ना लोब कम हुआ जिम प्रतिलाब लोब अधिकाई बढ़ते हैं चरा गया लिए और मैं कितने लोगों को जानता हूँ जिनों एक भागवत नियम से सुनी ब्रिकफास्ट में आमलेट लेते थे दोपहर के भोजन में चिकन चलता ही था शाम को शराब की बोतल के बिना काम नहीं चलेगा एक कथा नियम से सुनी आथ में दिन से जीवन बदल गया प्योर वेजितेरियन हो गए खाना पीना सब छूट गया माला हाथ में आ गए हमारे संत कहते हैं तुमारे हाथ में यदी माला होगी तो दूसरे हाथ में ये माला तुमें बोतल नहीं आने देगी ये माला तुमारे हाथ में सिगरेट नहीं आने देगी ये माला की ताकत है जीवन में तुना परिवर्टन आ गया तक्षनन प्रपठन विचारन परो भक्तियाँ विमुचिनर तुर सुनने इसरे भागवत की कत्या सुनने के लिए नहीं कहा गया भागवत में जहां भी कहां पीने के लिए कहां सुनने को लिखाई नहीं पिवत भागवतं रसमालयं मुहुरहो रसिका भुविभावुका भागवत हम मुर्थ को पीयो और कब तक पीयों और पीते ही चलो ऐसी भागवत की महिमा है ज्ञान वईराग दोनों की वृत्धता से पुष्टी मिली भक्ति देवी के मन में प्रसन्यता हुई आनन्द की पवित्र विचित्रा नुभूती हुई भागवत के महत्मिका संख्षित बर्नन किया गया तो भक्ति ज्ञान विरागाप तो बिवेको बर्धते महान भक्तिक ग्यान वैराग तीनों का संबर्धन भागबस त्रबन से होता है जिस ग्यान में भक्ती नहीं है वो ग्यान कुपत्र है और जिस भक्ती में ग्यान नहीं है वो भक्ती बाँज है बिना ज्यान के भक्ति अंधी है और बिना भक्ति के ज्यान पंगू है लंगला है इसलिए बहुत जरूरी है तीनों का समन्वे होना भक्ति ज्यान वईराग्य तीनों का समन्वे आत्म को रूप अंतस्त में होना चाहिए यदि ज्यान नहीं होगा न तो कभी-कभी हम अंदभक्ती करते हैं ज्यान से सुनना बिना ज्यान के जो सरद्धा होती है न वो कभी-कभी गलत जगे पे हो जाती है जो सरद्धासपद नहीं है बिना ग्यान की सरद्धा असरद्धासपद को सरद्धासपद बना देती है और जब असरद्धासपद सरद्धासपद हो जाता है और जब पोल पट्टी खुलती है तो बड़ी भारी मन में वेदना होती है बड़ी मन में पीला होते है इसने जानने का मतलब ग्यान है हम जिस पत पर चल रहें ये पत कैसा है इसको जानना ये ग्यान है और इस पत का लक्ष क्या है ये जानना परम ग्यान है और इस पत के लक्ष में प्राप्ति क्या होगी इसको जानना पुर्ण ग्यान है क्योंकि वो भक्ती का पुत्र है प्रहम से बोलो जैसरी कृष्टन भगवान गीता में एक बड़ी मीठी बात कहते है ध्यान से सुनना ब्रह्म भूत प्रसनात्मा कि ब्रह्म भूत प्रसनात्मा नसो चतिन कांशति समह सर्वे सुभूते सु मदभक्तिम लवते पराम ग्यान की चरम पर्णती में व्यक्ति जब कहुँचता है तो मदभक्तिम लवते पराम उसको मेरी परावग्ति की प्राप्ति होते है निवेदन सर्फ इतना है कि भक्ति ज्ञान वईराग तीनों को पुष्टी मिलती है भागवत से जन्मात्यस्यत्वन्मयादितरत चार्थिस्भविग्यस्वराग तेरे ब्रह्म हरदाय आदिकवये मुहियंतियत्सूरय ते जो बारि ब्रदाम यथा अभिनिमयो यत्रत्सर गुम्रिशा धामना स्वेन सदा निरस्टकुकं सत्यम परंधी महिये मंदिर हमें जाना ही चाहिए दो बार तीन बार जितना अवशर मिले मंदिर जाओ लेकिन मंदिर जाना भी हमारा सफल कब है जब हम ज़्यादा से ज़्यादा सत्य बोले पूजा करना पात करना उपासना करना सपसंग करना कथा सुनना ये सफल कब है जब हम जादा से जादा सक्ति बोलें दिन बर प्रभू की पूजा कर रहे हैं दिन बर प्रभू की उपासना कर रहे हैं दिन बर भगवान का राज भोग, बाल भोग, सेन आरती, स्रंगार आरती मंगल आरती, फलानी आरती, ये आरती ये कर रहे हैं और दिन बर जूट बोलने ऐसी पूजा का है कोई बहुत ज़्यादा माइने नहीं होता इसलिए पूजा भी हमारी सफल तबी है जब ज़्यादा से ज़्यादा सक्ति बोलें क्योंकि धर्मन दूसर सक्ति समाना आगम निगम पुरान बखाना और दूसर जी महाराज तो रामायन जी में एक बड़ी बिश्यत्र बात कहते हैं का सत्य मूल सब सुक्रत सुहाए सुक्रत माने सत्कर्म हमारा कोई भी सत्कर्म सफल कब है हमारा कोई भी सत्कर्म स्रेश्ट कब माना जाता है जब उसके मूल में सत्य होगा यदि सत्कर्म के मूल में सत्य नहीं है तो वो सत्कर्म स्रेष्ट नहीं है सत्कर्म पावन कब है जब उसके मूल में सत्य होगा तो मैंने सत्य को प्रणाम कर लिया सत्य को प्रणाम करने का मतलब है रिशियो मैंने सब को बंदना कर लिया कोई ये नहीं बोल सकता मैंने कोई देवताँ छोड़ दिया सत्त को प्रणाम मिन समस्त देवताओं की पूजा और वो मैंने किया एक रिशी खड़े होकर के बोले व्यास की से है आपने कहा कि सत्त धर्म है और धर्म राम है तो सत्य राम है और राम सत्य है तो फिर परम सत्य क्या है परम धर्म क्या है बोले भईया सत्य है धर्म और परम धर्म है कृष्ण कथा परम धर्म है सत्य नाराइन की कथा के धर्म प्रोजित कई तब उत्र पर्मो निर्मत धरानम सताम वाइद्यम वास्तव मत्रवस्तु शिवदं तापत्रियों मूलनं कि स्रीमत भागवते महा मुनिकरते किन्भा परेरिश्वर सत्यो रिद्यम रुद्यते त्रकृति भी सुस्रो सुवित तक्षणा ज्यान से सुनना धर्में सत्य और परमधर्में कृष्ण का था जो निशकप्टी संत हैं जो निशकामी रिशी हैं जो निरलोवी महापुरुष हैं उनके द्वारा जानने योग के परमधर्में गोविंद की का था वर क्यों जी कहता कैसी है बगवान की कथा कल्यान देती है और तापत्रयोन मूलनम तीन प्रकार के तापों को नष्ट करती है परमात्मा की कथा को सुन करके जो ये बोलता है कि बाद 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 सन लिया समझो उसने कथा सुनी नहीं कथा से मन कभी अगाना नहीं चाहिए उसको सुनते ही रहना चाहिए सूत जी महराज के चरणों में शौनका दिरिसियों ने वंदन किया और बोले आपसे महात्म सुनकर के मन गदगद हो गया आनन्दित आहलादित हो गया हम 88,000 संत बैठे हैं सूत जी और सबसे बड़ी बात आपसे हम दो कहना चाहते हैं तोयाखल पुराणानी सेतिहासानी चानग आख्यातारप्यधीतानी धर्मसास्त्राणियन्यत आप पुराणों के बहुत बड़े वेत्ता हैं जानकार हैं और इतिहास के आप मरमग विद्वान है अब देखो इतिहास का मतलब क्या होता है इतिहास पुटम आसर इतिहास घटना परधान सबते बातें जिसमें कही जाएं उसको इतिहास बोलते है और जिसकी हर बात शिख्षा के लिए कही जाएं उसको पुरान कहते हैं पुरा अपी नबह पुरान आप जानका रहें और सबसे बड़ी बात ये भी हमको लगती है कि आप भगवान वेदब व्यास जी के पुत्र हैं स्रीश सुकदेव भगवान सुकदेव के आप लाड़ ले सखाएं सुकदेव स्वामी के आप मित्र हैं और भगवान वेदब व्यास जी के आप परमवन्दनी असिश्य हैं इसलिए आप से कुछ पूछने का मन हो रहा है अरवाई संसार में किसी को सुख चाहिए तो क्या करे वो एक मनी होती है न पारस मनी पारस पत्थर होता है और हमने सुनाए सास्त्रों में लिखाए को उसको लोहे से लगाओ वो सोना बना देता है तो दुनिया में किसी को पारस मणी मिल जाए तो हो गए माला माला और माइक्रोफोन से लगाओ तो यही सोना हो जाए जिस चीज़ें लगाओ लोहाँ वो सोना बना बना स्वर्ग में किसी को सुक्रियदी चाहिए तो वहाँ एक वरक्ष है कल्प वरक्ष कल्प वरक्षिके नीचे बैसकर के मन मैं संकल्प करो कामना पूरी हो जाती लेकिन गुर्देव यदी प्रसन्न हो जाएं संत यदी प्रसन्न हो जाएं प्रेच्छत गुरुपृतो वैकुंठम योगित और लभम बड़े बड़े योगियों को नहीं मिलने वाला जो वैकुंठ है और बड़े बड़े मनीसियों को जिनका दरसन्न हो पाता ऐसे परमात्मा स्रीमन नाराएं इन से मिला देते हैं संत इन से मिला देते हैं ये महापुरुश इसलिए सूत जी आप हमारी नजर में पर्म महापुरुश हैं गुरुतुले आपके प्रती हमारे अन्तस्त में आधर का भाव है 88,000 निसी बेठे थे और उन्होंने प्रणाम किया मानव के कल्यान का मार्ग क्या है और मेरा निवेदन भोध्यान से सुनना मनुष्य के कल्यान का रूप क्या है पहला प्रश्ण है जिसे हम मुक्ती कहते हैं वो क्या है क्या परिक्रमा देने से मुक्ती मिलती है पेड़ पर उल्टे लटक कर तपस्या करने से मुक्ती मिलती है मुक्ती का रूप क्या है दूसरा प्रश्ण पूजा किसकी करें सास्त्रों में लिखा है मंदिर में ज़्यादा मूर्तियां नहीं होनी चाहिए हो जाएं तो कोई दोस नहीं है लेकिन जिनका भागवत में, रामायन में, उपनिशदों में, सांस्त्रों में गहन प्रवेश नहीं है जिनकी एक निष्ठा सत्तिता से परिपूर्ण नहीं बन पाई है वो लोग कभी कभी ध्रमित हो जाते हैं भगवान योगे स्वरसी क्रिष्ट ने जब आते हैं इस भूमी पर तो गीता में तो क्रिष्ट बड़े इस पश्ट सब्दों में कहते हैं धरमसान स्थाप अनार्था यासं बबामी युगे युगे मैं धरम की स्थापना करने के लिए युग युग में अबतार लेता हूं बरो बरे अब देखो हमारे राम जी यहां पर आए तो तकरीबन 13 हजार बरसों तक राम ने भारत में प्रशाशन किया ऐसा बागवत में लिखाएगा बालुमी की रामयन में 11 हजार बरस की बात लिखी है पर 11 हजार बरस तक राम जी इस भूमी पर रहे और हमारे गोविंद स्री कृष्ण केवल 125 बरस तक इस भूमी पर रहे तो भगवान यहां पर आये 125 बरस तक रहे और धाम जाने के बाद में धर्म कम सरण गत यह धर्म किसकी सरण में गया भई धर्म सास्थाप नार था है जब वो बोलते हैं तो भगवान के जाने के बाद तो धर्म अकेला पड़ गया होगा यह हम जानना चाहते हैं सूत जी महाराज गदगद हो गए और मुने आप लोगों ने बहुत संदर प्रश्ण किया है रिशियो देवी सरस्वती गणपती भगवान बेदव्या सुकाचार्ज के चरणों में प्रणाम करता हूँ और मैं आप से कहना चाहते हूँ क्या? मानब के खल्यान का मानब की मुक्ती का सरवोच्च शाधन यदि कोई है अधोक्षर स्री कृष्ण के चरणों की प्रीती है भगवान के चरणों की प्रीती से बढ़कर के मुक्ती का कोई साधन दुसरा है ही है प्रभू चरणों में प्रीती करो भगवान के चरणों में प्रेम तो करो लेकिन बदले में कुछ मागना नहीं है भक्ति के बदले यदि कुछ मांगते हैं तो हमारी भक्ति स्रेश्ट नहीं है और मैं कथा मैं प्राय कहा करता हूं भागवत के आधार पर किसी भैसे की जाने वाली भक्ति और किसी कामना से की जाने वाली भक्ति दोनों ही उत्तम क्वालिटी की नहीं है भक्ति किसी डर से मत करो भक्ति किसी भैसे मत करो भक्ति इसलिए करो कि भक्ति करना हमारा धर्म है भक्ति करना हमारे लिए जरूरी है कोई शंकट आ गया तो हे भगवान हे भगवान जी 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 है मेरे बेटे की साधी को पंद्रे साल हो गए अभी पोता नहीं हुआ मैं आपको वचन देती हूँ बाबा यदि घर में पोता हो गया तो तुमें सोने का छत्तर चड़ाऊंगी तो नहीं होगा तुनी चड़ाऊंगी हे गर राज बाबा हे गोगर्थन्ना इस बार फेत्री अच्छी चल गई दुकान में बरक्कत अच्छी हो गई तो दूद की धार की परिप्रमा दोंगी पूरे खांदान को लेके आऊंगी अरे बरक्कत नहीं होगी तो नहीं आऊगे ये अग्रिमेंट क्यों भगवान के दुआर पर मत्था इसलिए नहीं देखना के हमें कुछ मिल जाए इसलिए देखना है के देखना हमारा धर्म है जान देना दुख भी हमारे कर्म से आएगा और सुख भी हमारे कर्म से आएगा बक्ती तो निस्काम करो बक्ती तो निस्प्रिय हो करके करो दुख मिले मेरे कर्म का फल है सुख मिले मेरे कर्म का फल है मंदर तो मुझे जाना है माला तो मुझे जपनी है ये अनुष्ठान जो मेरा नियम है वो मुझे करना है दुख आये चाह सुख दगवान से मागना नहीं है और हम लोगों की हालत तो ऐसी बन गई है कि माला आधी होते ही मागना शुरू दस माला जप लेए पड़ोसी कुछ नहीं करता है सुबह रोटते ही बिना मूध होए चाई पी लेता है बिस्किट के संग उसके हाँ धन बढ़ता ही जा रहा है और हम पूजा की अब अगर पानी भी नहीं पीते गुरू माला जपते हैं ये करते हैं वो करते हैं हमें कुछ असर ही नहीं हो रहा है ऐसा क्यों सोचना उसके कर्मे करके आया है वो जो उसको भोग रहा है कर्मों की गती बड़ी बिचित्र होती पसमे अपन को टेंशन क्यों करना है भक्ती निस्कान करो कोई भगत रास्ते में जा रहा था तो नारज जी मिल गए नारज जी को प्रणाम किया तो नारज जी बोले क्या बात है बुले क्यों जी儿 ब्रह्मा बिष्ब महइस तीनों में जल्दी खुशकान होता है बुले ब्रह्मा जी अच्छा और जो माझें सो देते भी हैं बोले जरूर ब्रह्मा के मंदिर नहीं होते है न ज्यादा वैसे मंदिरों में कोई अलमारी में बिठा दे कोई बात नहीं है लेकिन शतंत्र मंदिर तो ब्रमा का एक ही है दुनिया में और वो है पुस्कर में बाकी ब्रमा जी का तो अलग से मंदिर होता ही नहीं कहीं साफ लगा हुआ है इसलिए कोई जरावी भक्ती करने पहुंच जा तो ब्रमा जी उधार ही वेठे रहते हैं तुरंत फल देते हैं मांगो जो मांगोगे देंगे ये वगत ब्रमा जी के पांस में पहुँच गया ब्रम्मने नमा ब्रम्मने नमा ब्रम्मने नमा ब्रम्मने नमा ब्रम्मने नमा बनातब किया तीन मेने तक भजन किया था तो ब्रमा जी माराज खुश हो गए बर्दान मांगो ब्रम रोही ब्रम रोही मैं बहुत प्रसंद हूँ बगत ने का क्या मांगूं बाबा बोलो कुछ भी मांग लो तुम और तुम सोचते हो ब्रम बिश्टनु ही सब देते हैं बगवान उसे भी देते हैं अपन भी बिधाता हैं जो मांगोगे सो देंगे और सुनो ऐसा मन में मस तोचना तुम कि हम दे रही सकते तुमने तीन महीना बजन किया है तो बर्दान भी तीन मांग लो एक महीना के बदले एक बर्दान तो तीन के बदले तीन बर्दान अब कलजुक के भगत को इतनी छूट मिल जाए बिना छूट के तो हमने भगवान की नाक में दम कर रखाए पांच पैसे के कपूर की आरती करते हैं क्या-क्या नहीं मांगते महराज सुका संपति घर आवे कश्ट मीटे तनका सुक भी दे दो संपति भी दे दो जुकाम खांसी भी ठीक कर दो तकलीप बढ़िया कर दो अरे गोल गप्पे तुम खा रहे हो शड़ा हुआ तेल का पकोड़े तुम खा रहे हो बजार में तो खांसी नहीं होगी तो क्या होगा जो काम नहीं होगा तो क्या होगा तकलिप नहीं होगी तो क्या होगा जीव बसमें नहीं है उलता सीरा खानें भगवान से करें कश्ट मिटे तनका तनका कश्ट मिटा दो यह कोई तरीखा है काबू में अपने मन नहीं तो ध्यान क्या करे मन काबू में नहीं है और पीछे सपाई कितनी अच्छी देते है कोठी कुछला से हाथ मत लगाना तिजूरी की और देखना नहीं भगवान जी सब आपका यह गलत बात है तो बिना छूट के हमने नाक में दम कर रखा है भगवान के और छूट मिल जा कि तीन बरदान मांग लो फिर तो कहना क्या क्या मांग क्या चाहिए भगवान ने का क्या मांगना है बाबा आपने खुशो के बर दे दिया मुझे सब मिल गया बोले नहीं कुछ भी मांग ले तू तीन मांग ले भगवान ने का तू मांग लू तीन बोले मांग जो मांगेगा सो देंगे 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 अपन भी बिधाता है चोटों मोटे नहीं है बोले तो पहला बरदान ये दे दो कि मेरा मकान बन जाए दूसरा बर ये दे दो कि अपनी शादी हो जाए तीसरा बर ये दे दो कि हम जब चाहें तब तीन बरदान फिर मांग ले बोलो जा स्रीक्रिशन बर्मा ने हातों कर दिया पर बोला कुछ गड़बड कर दिया ने इसने बर तीन मांगे और आगे का रेजर्वेशन कर लिया इस धंग सिक में कुछ बोल नहीं सकता देवता बचन के बड़े पक्के होते हैं बिचारे हां के करके चले गए ओहो सुंदर बंगलो बन गया बर्मा ने कह दिया बंगलो बन गया एकदम आहद इस्टेंबर बढ़िया हो गया शादी हो गई पंदरे दिन में बगत अपने बंगले में बिराम आराम विस्तराम कर रहे थे गड़कड़कड़कड़कड़कर के बड़ी जोर की बारिश आई आधी तो उफान आया बर्षा बहंग कर आई डिस्टेंबर धुल गया ये बर्मा जी बर्मा बोले क्या है बहले पहला बर ये दे दो कुछ काम खांसी ठीक हो जाए दूसरा बर ये दे दो कि बारिश मेरे मकान के उपर कभी न बर्ष है तीसरा बर ये दे दो कि जब चाहें तब तीन बर्दान फिर माग ले बर्मा बोले ऐसा ही होगा ब्रम्मा जी से का है ब्रम्मा जी ब्रम्मा बोले क्या है बले पहला बर्ये दे दो कि मेरा स्वास्त बढ़िया रहे अब सोचा डॉक्तर बुलानी की जरूरत क्या है बैद्द के घर जानी की जरूरत क्या है बिदाता है तो सही और मुपत में थोड़ी मांग रहे हैं तीन मीन फिर माग ले सनो नाक पे मक्की भी बैठे हैं तो ब्रह्मा को बिलाता है जरावी छींक भी आजाए तो आओ ब्रह्मा और ऐसान क्या है बुल तीन महीना भजन किया मुपत में माग रहे हैं क्या ब्रह्मा की नाक में दम हो गया रोते रोते ब्रह्मा गए बगवान के चरणों में जाकर बगवान मुस्कुरा करके बोले नहीं बिगाड सकता भगवान मस्कुरा कर के बोले ब्रहमा जी इन संसार के भक्तों को बरदान देने से पहले जरा ठोक पीट कर देख लिया करो ये पिलपला अमरूत भी चड़ा में तो समझो खत्रा है बोलो जासरी कर्शन ये सवार पे चड़ा कर सवा करोड़ मांगते हैं ब्रहमा बोले आगे ध्यान रखोंगा लेकिन पीच्छा तो चड़ाओ पर बुने सरस्वती अम्मा से कहा जाओ दे भी कुछ करो सरस्वती जाकर भक्त की जीव उपर बैठ गई बगतन का ए ब्रहमा जी ब्रहमा बोले क्या है बर पहला बर ये दे दो कसंसार से मुझे बैराग्य हो जाए दूसरा बर दान ये दे दो किसरी राधा माधब के चरणों में मेरी प्रीती हो जाए और तीसरा बर ये दे दो कि संसार से मेरी मुक्ति हो जाए ब्रह्मा बोले तेरा राम भला करे भाईया अरे तु भुक्ति ले चाहे मुक्ति ले भाईया मेरा पीछा छोड़ ब्रह्मा बोले जान बची और लाखों पाए मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ ये उत्तम क्वालिटी की भक्ती नहीं है भगवान से भक्ती के बदले कुछ भी मांगना ये हमारी नजरों में हम भगवान को छोटा बनाते हैं यहन से सुनना भगवान से कुछ भी क्यों मांगना आर्थी कर ली तो माग रहें पूजा कर ली तो माग रहें भोग लगा दिया तो माग रहें क्या मतलब है अरे वो अंतरियामी है वो घटगट में निवास करते हैं वो तुम्हारे हर्दे में रहता है तुम्हारी वानी में रहता है तुम्हारी नसनस में रहता है तुम्हारे रगरग में निवास करता है पिर मागना क्यों? मागा तो उससे जाता है जिसको ये मालूम नहीं कि मुझे क्या चाहिए और जो अंतरियामी है क्या उसको ये मालूम नहीं कि तुम्हें क्या चाहिए और जिसको यह मालूम नहीं कि तुम्हे क्या चाहिए इसलिए तुम मांग रहे हो तो वो कुछ भी हो सकता है लेकिन भगवान तो नहीं हो सकता बोलो जैसरी कृष्णा तो भगवान के आर्थी करके हम उनसे कुछ मांगते हैं परवर्दिगार से मांगते हैं इसका मतलब हम उसको यह बताना चाहते हैं कि तुम्हे मालूम नहीं है तुम जानते नहीं हो इसलिए हम बता रहे हैं कि हम को यह दे दो तो भगवान से कुछ मागना हां मतलब अपनी नजरों में भगवान को छोटा बनाना मत मांगिए और एक बात मैं बिना संकोच के यदि कह दूँ तो भगवान से कुछ मांगोगे तो घाटे में रहोगे भगवान से कुछ मांगोगे हम मंदिर जा रहे हैं गुर्द्वारा जा रहे हैं मस्जिद में जा रहे हैं और उनके दरवार में जाकर यदि हम कुछ मांग रहे हैं तो हम घाटे में रहेंगे क्योंकि हम मांग क्या सकते हैं हमारी पहुंच उँची नहीं है, हमारी सोच उँची नहीं है ज्यादा मांगेंगे तो बेटा मांग लेंगे, और ज्यादा मांगेंगे तो किसी अच्छी पॉस्ट कॉलोनी में बंगला मांग लेंगे और ज्यादा मांगेंगे तो दस बीस पचास हज़ार किलो सोना मांग लेंगे और ज्यादा मांगेंगे तो कोई M.P.M.L.A. फैमेले कुछ होने का मांग लेंगे और ज़्यादा मागेंगे तो ओई मंत्री संत्री भंत्री होने का कुछ माग लेंगे और ज़्यादा माग लेंगे तो प्राइम मिनिस्टर या प्रेशिडेंट का कुछ माग लेंगे और ज्यादा मागेंगे तो सर्ग माग लेंगे और उंची पहुँच हमारी है इने भगवान कहते हैं स्वेम योग चाहे तो योग देडार। भोग चाहे तो भोग देडार। मुक्ति चाहे तो मुक्ति देडार। भगत तो लेन ने देन करे कछो वाकुन तार्यों जाए भगवान कहते हैं कोई भोग बैभव मांगता है तो मैं कहता हूँ ले जा मेरा पीछा छूटा कोई अईस्वर्ज मांगता है तो देता हूँ मेरा पीछा छूटा कोई बेटा बेटी नाती पोता संती पंती खंती धन भाई भवे लक्ष्मी मांगता है कहता हूं ले जा कोई मुक्ती भी मांगता है तो कहता हूं ले जा लेकिन कोई मेरी माला जबता है मेरा बजन करता है मेरी इस्तुथी करता है मेरी उपासना करता है लेकिन मांगता कुछ नहीं है ऐसे भगत को तो मैं अपने आप को दे देता हूँ बोलो जैसरे कृष्णि और भगवान ने अपने आप को दे दिया तो कुछ बाकी बचा क्या बोलो इसलिए भगवान से मत मांगो भगवान को मांगो भगवान से मागना है तो सद बुद्धी मागो सद विचार मागो भगवान से निर्मल मती catching सद बुद्धी मागो, सद विचार मागो और मागना है तो ये मागो कि मागने की कभी इच्छा ही पैदा ना हो बалог虹 जे स्री कृष्न कथा आती है भागवत में निशंग भगवान जब प्रगट हो गए और प्रगट होकर कि प्रहलाद को गोद में लिया और मेरे निशंग देब ने कहा प्रहलाद मांग क्या चाहिए प्रहलाद बोले क्या मांगा बोले कुछ भी मांग ली वत्स मैं बहुत प्रसंद हूँ ब्रह्मा का पद मांगेगा तो मैं देदूँगा तो जो शिव बनना है तो शिव बनने से कोई रोक नहीं सकता बेटा प्रहलाद तू मांगने में बिलम करेगा मैं देने में देरी नहीं कर सकता क्या चाहिए बोल प्रहलाद बोला तो मागूंगा सो दोगे बोले हाँ देंगे ब्रम्हा बोले मेरी गद्धी गई शिवजी बोले देखो वही आपनको तो गद्धी गद्धी की जिंता नहीं समसान भूमी में रहते हैं किशी को चाहिए तो ले जाओं कमंडर उठा के दूर जल जाएंगे इंद्र बोले मेरा सिंगासन कहीं खाली न हो जाए सब देवताओं को टेंशन है प्रहलाद क्या मागेगा भगवान बोले जो मागेगा सो दूंगा बोल प्रहलाद ने हाद जोड़ कर मेरे निशन्ग भगवान से क्या मागा किया दिराशी समे कामान बरांस्त्वां बरदर्शभर कामानं रद्धसंद्रोहम भवतस्तू प्रने बरम हे मेरे परमात्मा हे मेरे निशन्ग देव यदी बरदां देना है प्रसंद होकर आपको मुझे तो एक ही बर दे दो कि जीवन परियंत मेरे मन में आप से कभी कुछ मागने की चाही पैदा नहीं हो प्रहम से बोलो जैसे कर आप जैसा बेटा भगवान मुझे तो प्रोडमा हो गई क्या है तो भगवान ने पर क्या कह दिया है पोता दे दो भगवान जी किरायत पर रहते हैं तो बंगला दे दो भगवान जी नोकल लगते हैं भगवान हमारे ये दे दो वो दे दो ये दो वो दे दो अरे दुख भी कर्म से आएगा सुख भी कर्म से आएगा थाकुर जी में अंडा भी नहीं खाता कभी गीता के साथ सोच लोग मुझे याद है और मैं दावे से कह सकता हूं कि जीवन की ऐसी कौन सी समस्चा है जिसका स्त्रीमत भगवत गीता मैं समाधान डेड़ मिनट में नहीं मिल जाए ये मौल भी कह रहे थे मुझसे मलेशिया में मैं तो धंग रह गया सुनके हमारे भारत में तो कई कई मुश्लिम परिवार के लोगों इतने भगते हैं राम तृष्णके में आपको क्या बता हूं और हमारे मत्वरा ब्रंदावन में तो सैखणों ऐसे कितने मुश्लिमों को मैं जानता हूं जो जनमस्तमी को बृत करते हैं बारे बज़े तक पानी नी पी थे और उनके दादा परदादाओं के परदादाओं की पीड़ी में जाओ तो सब हिंदू थे खो माला जपिये खो किष्ण कीरतन करिये और गोविन्द पर छोड़ दो तुम जानो नरक में भेजो सरक में भेजो गड़े में डाल दो अंदेरे में फैंक दो प्रकास में हमें नहीं मालूं हमारा तो तु है मीरा की सगाई हो गई और मीरा की जब सगाई होई और लोगों ने कूछा देवी मीरा बड़ी भग्यवती है बेटी तेरे सुन्दर पती मिल रहे है मीरा क्या बोली ऐसे बरको कोबरे जो जन में और मर जाए बरबर ये गोपाल जी जासे चुड़लो अमर हुए जाए ऐसे बरका क्या बरन करना आज साथ फेरे दे दिये कल छोड़ के चला गया आज फेरा दे रहे कल मर गया संत बोले तो कि बरबर ये गोपाल जी जासे चुड़लो अमर हुए जाए इसलिए बरका यदि बरन ही करना है तो गोपाल जी का ही बरन करो है शरीर का कोई पती हो सकता है शरीर का कोई बेटा हो सकता है शरीर के कोई बहन मा हो सकती है पर आत्मा का पती सिवाए गोविंद के दूसरा कोई हो ही नहीं सकता है इसलिए मीरा कहती है मेरे तो गिरधर गुपाल दूसरों न कोई जाके सिर मोरम कुट मेरो पति सोई मेरा पति तो मोरम कुट बाला है अस्वन जल सीच सीच प्रेम बेल बोई और अब तो बेल फेल गई अमरित फन होई भगवान से मत मांगो भगवान को मांगो गोविंद से मत मांगो गोविंद को मांगो और हमारी परिस्थिती ऐसी भजन करते हैं भगवान का और भगवान को छोड़ कर सब कुछ मांगते हैं हम धोके में रहते हैं भक्ती भगवान की पत्नी का नाम है और भक्ती रूपी पत्नी को गोविंद रूपी पती को समर्पित कर दा तो दो पत्रों की प्राप्ती होगी और वे दो जो पुत्र हैं वो है ग्यान और वैराक है तुम्हें प्रयास नहीं करना पड़ेगा आपने दूसरा प्रश्ट किया था कि मंदिर में जाएं तो किसको पूजें किसको छोड़ें कौन बड़ा कौन छोड़ा सूत जी कहते हैं मेरा एकी निदन है निन्दा किसी की मत करो पर निष्ठा एक में रखो निन्दा नहीं किसी की निष्ठा एक में मीरा ने कृष्ण को सब कुछ माना पर किसी देव की निन्दा नहीं की पूरे मीरा साहित को आप देखें किसी देवता के बारे में मीरा ने एक सब्द नहीं का भगवान के चोवीश अवतार होते हैं चोवीश अवतार चोवीश अवतारों में आठ हैं ज्ञान योगी आठ हैं कर्म योगी आठ हैं भक्ति योगी और चोवीश अवतारों में स्रेष्ट तो फिर दो अवतार हो गए न जी कौन-कौन से बता के रामकृष्ण दो एक हैं अंतर नहीं निमेश इनके नयन गमीर हैं उनके चपल विशेश रागव के नित्रों में गंभीरता है कृष्ण के नित्रों में चपलता है पर रागव और माधव दोनों एक ही तो हैं राखब हैं मर्यादा परसुत्तम मेरे माधब हैं लीला परसुत्तम इनके धनस को हटा दो उनकी मुर्ली छुपा दो पता ही नहीं चलेगा राम कोने, कृष्ण कोने एक ही है दो और दोनों नीले हैं अनंत हैं प्रभू और इसलिए उनका नाम भी अनंत है उनकी कथा भी अनंत है उनका रूप भी अनंत है उनकी लीला भी अनंत है उनका सब कुछ अनंत है और चिंतन अनंत का करोगे तो ध्यान दे ना अनंत का चिंतन करते करते तुम भी अनंत हो जाओगे अन्त का चिंतन करोगे तो क्या होगा अन्त का चिंतन करो जो भूद प्रेत की पूजा करते हैं भूद प्रेत की उपास्टन करते हैं मरने पर वो भूद प्रेत बनेंगे ये कन्फर्म है जीवित अवस्तामी भी उनको चहरा भूद जैसा हो जाता है और राम किश्न की पूजा जो करते हैं आप कहीं भी देखना जो राम के उपासक हैं, राधा माधब के उपासक हैं उनका त्रहरा देखो आपको लगेगा इनसे दस मिनट बातें कर ले क्योंकि उनको क्रोध नहीं आता जल्दी वो सौम में होते हैं, सुशील होते हैं भगवान के गुण उनमें धीरे धीरे आने लग जाते हैं न हाँ और वो जान फूंक करते हैं न, भैरो मंतर भैरो मंतर उनका चहरा देखो महराज, भूत को बात में देखो पहले उनको इदेख लेगा उनको चोहरा भी भूत जैसे हो जाता है बहरों बाबा आ जाते हैं उन्में हाँ और मरने पर भूत वो बनेंगे ये कंफर में रिजर वेशन हो चुका है इसलिए राम उपासना करो कृष्ट उपासना कल जुग में भगवान को जल्दी पाने का सरवोच सरल सहज तरीका है प्रम्मा बोले के हरे राम घरे राम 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 घरे घरे ये बेद का मंत्र है कोई खाली कीर्थन नहीं है बेद में लिखाए वेदामत में लिखाए संतों ने मीटिंग करी बोले ब्रह्मा ने मंत्र तो दे दिया हरे राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे चेतन महाप्रभू बोले भाई देखो यदि इसको हरे राम पहले बोलो गई तो ये तो वेद का मंत्र है और वेद का मंत्र तो बिना नाय बोलना मना वेद के मंत्रों को बिना श्नान किये बोलना मना है तो यदि हरे कृष्ण पहले कर दिया जाए तो ये बेद मंत्र नहीं होकर के फिर नाम महा मंत्र हो जाएगा और नाम महा मंत्र यदि हो गया तो बातरूम में भी गाओ गया तो दोस नहीं लगेगा सोते गाओ, हसते गाओ, नाचते गाओ, नहाके गाओ, बिना नहाए गाओ, मूँ धोके गाओ जूटे मूँ गाओ, सुच्चे मूँ खाओ, कैसे भी गाओ, कोई दोस्त नहीं है, यह कली संतरनो पनिशद का मनुप्र है, बहुत बड़ा सद भग्य है हमारा, हम भारत में जन्मे हैं, और ऐसी यसी ग्रंथ हैं, हमारे यहां पूछो मत ग्रंथ तो हमारा एक ही या बेद, कि बेद के एक-एक मंत्र पर रिशियों ने कई-कई ग्रंथ लिख दिये, बेद की व्याक्या इतनी ग्यान है, पर्व ही पर्वा आते हैं, ऐसा आस्चिन का महीना एक आदसी तिती सुक्ल पक्षो, हैं, भगवान महरसी विदप्यास ने, हम मनुष्यों के कल्यान के लिए, भागवत की रचना इसलिए की, कि कैसे भी जीव का मन राम कर्ष्टि चरना नुरागी बन जाए, नारायन के बेटां ब्रम्मा हैं, ब्रम्मा के बेटां सक्ति, ब्रम्मा के बेटां वसिष्ट वसिष्ट के पुत्र सक्ति, सक्ति के पुत्र पराशर, और पराशर के नंदन हैं महारसी वेदप्यास यह जन्म लेती बनकी और चले गए बद्दी नात में जाकर के पवित्र विचित्र शमाधी लगाई और इनको लगा के संसार के लोग बड़े दुखी हैं मैं उनके लिए कुछ करूँ सत्रह पुरान और महाभारत लिखने के बाद भी मन संतुष्ट नहीं हुआ तो व्यास जी के आस्रम में संत नारद आए और और नारद जी को देखकर के व्यास नेखा पढ़ा रही है नारद जी बोले आप बड़े उदास लगते हैं पारा सर्जमाभा भबता कच्चिदात मना परितुष्यतिशारीरं आत्मामानसे बबगा आपका मन बहुत उदास है ब्यास जी बोले इतने सास्त्रों की इतने गरंथों की रचना करी मन संतुष्ट नहीं है शुकदेव स्री नारद जी बोले बुरान मानों ते एक बात कह दो कि नयत्बचस्चित्र पदं हरेर्यसो जगत्पवित्रं प्रग्रणीत करगिचित तद्वाय संतीर्थ मुजंधि मान जाए नयत्रहंसा निर्मन को जिक्षया बहुत भाव से सुनना किसी सरोबर में पानी है हजारों कमल के फूल भी खिले इश्णान करने के लिए मैंने टुपकी लगाई घौंटू तक कीचर लग गया कीचर भरे सरोबर में कव्वे तो आते हैं पर हंस नहीं आते कैसे आएंगे हंस और हंसों के समान परमंस हैं कृष्ण भक्त के हंसा मोती चुगे के लंगन मर जाए हंस या तो मोती खाएगा या भूका मर जाएगा ऐसे ही जो परम वैश्ट नवराम कृष्ण के भक्त होते हैं उन्हें मरना मनजूर लेकिन किसी प्राणी की हिंसा करना मनजूर नहीं किसी जीग को तकलीभ देना मनजूर नहीं आपने कई पुरानों में कहीं कहीं बली का विधान बता दिया क्यों? आपका उद्देश से बली के द्वारा जीव हत्या या किसी को मारना या उसको खाना नहीं था आप चाहते थे 360 दिन में रोज जो मांस खाते हैं वो चलो बिजिया दस्मी को एक दिन बली दे दू लोग जो एक टाइम खाते थे वो दौनों टाइम शुरू होगे ब्यास ने कह दिया आपके भाब को समझ नहीं सके भागवत लिखो और उसमें किसी जीव की हिंसा नहीं प्राणी मात्र में गोविंद बैठे इस भाब से ब्यास नहीं बोले अब संभब नहीं है अवस्ता बढ़ रही है नारजी बोले मन में चिंता मत करो संतों के चरणों का आस्त्रे लेकर कोई भी कारे सुरू करो वो सफल होता है संत करपास सफल होगा मैं पूरू बजनों में एक उपवरहन नाम का गंदर बथा ब्यास जी मेरा नाम था उपवरहन और मैंने गल्ती किया कि रिशियों का अपराद किया तो मुझे दासी का पत्र बनना पड़ा और मेरा जन्म हुआ मेरे पिता की मौत हो गई एक तो दासी अनपड मेरी मा फिर मेरा जन्म और बाप मर गया मा ने सोचा बेटे के जन्म की खुशी मनाओं की पती की मरत्यूं का मातम मनाओं नई अवस्था थी मा की मुझे गोद मे लेके बहुत रोई और फिर सोचनी लगी समाज में बहुत बिक्रती है मैं कैसे रहूं यहाँ मुझे नहीं लगता कि मुझे यहाँ रहना चाहिए इस बस्ती में हमारे आंसुओं को कौन पहुँचेगा यहाँ जिसको देखो उसका दामन भीगा लगता है को नहीं हाँ किसी का दामन साफ नहीं है उपर से सफेद पोश लगते हैं अंदर गंदगी भरी है माँ डर गई समाज से और मुझे अपनी गोद में लेकर के मेरी माँ सीधी बन को चली गई बन में बड़े ब्रह्म बादी गरहस्त रिशी रहते हैं उन रिशीयों ने मेरी माँ तुस्ती को देखा आओ बेटी बाबा पती की मौत हो गई ये छोटा सा नन्ना सा एक साल का बालक मेरी गोद में केवल दो समय का भोजन चाहिए सेस जीवन भगवत भजन करूँगी आप बोलेंगे आस्रम में सेवा कर दूँगी जाओ प्रेम से बोलो जय स्री कृष्ण हमारी पत्नी अंदर हैं बेटी उन से बात करो और जो सेवा तुमें गुरु मा दे दें वो ले लो और रहो रिशियों की पत्नियों ने रिशी पत्नियों ने मेरी मा को गव सेवा दे दी और तुम्हारा काम है बेटी गाय का दूद दुहना दौनो टायम कुछ गव माताओं को सानी लगाना हरा चारा देना मेरी मा धन्य हो गई सेवा मिली मैं धीरे धीरे बड़ा हुआ ब्यास जी तो मा की सेवा बांटने लगा और सबसे बड़ा आनन दिये कि रिशी कुमार जो थे न मैं रिशी कुमारों के संग खिलता रिशी कुमार पढ़ते तो उनके संग बैठके पढ़ता क्योंकि रिशीयों के रिशी कुल में कोई भेद भाव तो होता नहीं मैं थोड़ा किशोर अवस्था की और आने लगा एक दिन में ने देखा वो रिशीयों के कुमार जाडू लगा रहे थे मैंने कहा है दिशिभार आप क्या कर रहे हैं आप जाडू क्यों लगा रहे हैं बोले रामदास तुमको नहीं पता अरे कल हमारे याँ संत पधारे 7,4 मासे के लिए और 4 महीना खोब सथसंग होगा हमारे याँ और सथसंग जब घर में होना सेबा श्वेम करो अरे एक काम कर देना अभी करता हूँ उसने दूसरे अभी लो अभी लो अभी लो साम तक फिर दरसनी नहीं हो रहे हैं यह नहीं करना शेबा स्वेम करो अती भक्ती चोरे लोकोन नहीं बंगला में कहता है अती अती भक्ती चोरे लोकोन जो आदमी ज्यादा दुलर तिलर होता होना है इदर भी मुड़ गया गिर गया जमीन में दस बार बिस बार समझना वो अंदर से बहुत changer बोलो ज़ा त्रीक पड़दर सनी भकती नहीं य आत्रा स्वैम करनी चाहिए तुम कर दो तुम करदो क्या हूं तुम करो नारजी खेते मैं तो दासी का बेचना था मिरी का ने नहीं ये सेवा मैं भी करूंगा पर तुम भी करो हम मना नहीं करते पर हम को मत रोको हैदराबाद में नुमाईश मेदान में कर रहा था कथा तो बिलकुल युवा बड़े घरों के युवा बच्चे 18 साल के 20 साल के 22 साल के 25 साल के और बच्चों ने जूता स्टन की सेवा अपने हाथ में ली मैं कथा करके निकला था अब लोग बोले था खुरजी थोड़े यहां होके चलिये भागवत मित्र मंदल युवा सेवा दल के वो सब थे अंदर टीबी लगवा रखे थी जूता स्टेंड में जो भी कथा सुनिया में उनकी पादुकाईं उतार लें रूमाल से ऐसे साफ करें और उसको टोकन दे दें अंदर पदारो साथ मैंने का वेटा कैसे लग रहा है वो लोग चार दाम की आत्रा कर रहे हैं गुरिदे सो परसेंट नहीं एक सो भीस परसेंट यह सत्संग ज्यान गंगा है सेबा कर रिशी जब आ गए तो मेरा नाम सबने रामदास रख दिया था मैं दासी का बेटा सुबेरे पाँच बजे सत्संग शुरू होता मैं अपनी मा की वगल में आके बैठ जाता है नहा धोकर सब लोग आते पाँच बजे कथा सुरू आठ बजे तक सत्संग चलता फिर से बाल भोग लेते और बाल भोग लेकर नौ बजे से फिर सत्संग चलता बारे बजे तक और बारे बजे फिर भंडारा होता नारा जी कहते हैं ब्यास जी वो संत ब्रम ग्यानी जब भंडारा पाते तो मैं क्या करता मालूँ उनकी पत्तल में से सीथ प्रसादी उठाता है और सबकी सीथ प्रसादी दोना में लेकर के उसको मैं आरोग लेता है जैसा खाओ अन वैसा होवे मन मैं जब ऐसे खाने लग गया तो एक संत की आँखों में आस हुआ गया इधर आ बच्चा मुझे आशिरवात दिया चार महीना सत्संग का मैंने लाव लिया इसको हमारे आशित प्रसादी बोलते हैं संतों की जब महत्मा लोग जाने लगे थे मैंने का बाबा एक बात कहँए दूँ बोले बेटे क्या बात है बोले मुझे अपने संग ले चाँए कहां जंगल में ले जाके कहीं एक आंते में छोड़ देने बजन करूँगा ना बच्चा तेरी मां क्या कहेगी नहीं गुरुदिव मैं जाना चाहता हूँ अब तीन दन का सत्संगे आप तो चले जाएंगे मेरे माँ को बता चल गया कि मेरा बेचा एकलोटा बेचा बाबा जी उकное संग जा रहा है सो आपे ढ़ाम से घर पड़ी बाबा मेरा एकलोटा बेचा मेरे बुढ़ापे की लकड़ी है इसी के साहरे बुढ़ाप कटेगा और लेमए जाना बलकुल मैं मर जाओंगी इसके बिना जिंदा नहीं रह सकती मात माउने मुझे बुला के का बच्चा मा की सेवा करे और जब तक तक तुम्हारी मात तरी का सरीर है सेवा करो और सरीर तो सब का जाना है जब मा का देख अंत हो जाए तो तुम्हारी मात तरी देवो भव मा को देवी मानो नारजी कहते हैं मैं बहुत रोया संत चले गए मैंने का बाबा मेरे लिए कुछ बताके तो जाओ मुझे करना क्या चाहिए उन्हों सभी संतों ने मिलकर के मुझे उपदेश किया के नमो भगवते तुब्यम बाशुदेवा यधी मही प्रत्युम नाया निरुद्धाया नमह संकर्शनायाच इसको गायतरी मंत्र बोलते हैं ये भागवत का वाशुदेब गायतरी मंत्र है बत्ती सक्षर का नमो भगवते तुब्यम बासुदेबाय धीमही प्रद्युम नाया निरुद्धाया नमस संकर सनाया चो इस मंत्र का जाब करना बेटे मैंने का बाबा ये तो बहुत लंबा मंत्र हो गया मैं तो छोटा बच्चा हूँ तो उन संतों ने 32 अक्षर के गायत्री मंत्र में से 12 अक्षर निकाल के मुझे दिये फिर उसका नाम हो गया 12 अक्षर मंत्र हो और वो है वम नमो भगवते वासुदेवाय ये वासुदेव गायत्री मंत्र का 12 अक्षर का मंत्र है और माफ करना इसी मंत्र के जाब से स्वैम वो मनु ने दौादस अक्षर मंत्र जपे ने मेशारिणि में भगवान को पत्रूप में पालिया स्वैम दसरत बने इसी मंत्र के प्रवाब से धृबजी महराज ने धृबबपद प्राप्त किया इसी मंत्र के प्रभाव से प्रहलाद ने खम्वे से निकाल दिया वगवान को और यही मंत्र नारजी कहते हैं मुझे संतों ने दे दिया अब मैं तो एक मिनट भी घर में रहता नहीं और मेरी माँ एक मिनट भी मुझे छोड़ती नहीं अरे बेटा कहा गया रामदास किदर हैं अरे सुनता नहीं क्या अरे कहीं जाना नहीं अरे तेरे विना कैसे रहूंगी दिन बद यही मंत्र जपे पेड़ के नीचे बैठकर मैं माला जप रहा था ओम नमु भगवति बाशुली बाया और जबते जबते ब्यास जी मैंने सोचा कि माता जी जल्दी पधार जाएं तो ठीक है कहीं जाने भी नहीं देती है मेरे तो बद्री नाथ जाने का मन करता है थोड़े रस्ता तोट जाये तो क्या हुआ उपर से पानी आगया तो क्या हुआ लेकिन बद्री नाथ तो बद्री नाथ था एक अदा निर्गताम गेहाम दुहं तिन सी घंप थे सरपो दसपदास प्रिष्टा क्रपनाम कालनो दित थे एक दिन मेरी माता जी गई गाए दुहने के लिए तो घास में बेचा तो काला नाग पहर पड़ गया मा को डस लिया मैया मर गई मैं बहुत रोया नारजी कहते हैं इतनी जोर से रोया मेरी आँखों से दो प्रकार के आँसू निकले दाइनी आँख से गर्म आँसू बाईए आँख से ठंडा आँसू आदमें दुखी होके रोते हैं तो आँसू गरम निकलते हैं सुखी होके रोते हैं तो आँसू ठंडे निकलते हैं कभी रोने का काम पड़े तो प्रक्टिस में देख लेना बो जासरी करश्ट कभी कभी हम दुखी होकर के रोते हैं तो आँसू गरम निकलते हैं कभी कभी खुसी में भी तो रोना आता है पांच में क्लास में प्राइमरी स्कूल में एक लोता बेठा फश्टा गया और इतनी सी मार्क सीट लेकर नन्ने से हाथों में लेकर आया दोड़े और घर में गुस्ते ही नाचने लगा मैं फश्टा आया उसकी युबती माता ने दोड़ कर गले से लगाया बच्चे को उठाया ऐसे आस्वों की गंगा बैचली बेटे का सिर भगो दिया वो आस्वों खुसी के हैं और ठंडे होते हैं कोई-कोई आस्वों दुक्के होते हैं बड़े गरम निकलते हैं नार जी कहते हैं मुझे अनुग्र हमन्य माना मैंने माता की मौत को भगवान का अनुग्र है समझा और उनके सबसंस कार करके सीधा बन को चला गया मा गंगा का अश्टनान किया मैंने थोड़ा सा परवत परच्णा तो गुफा दखाई दी गुफा में अंदर गुस गया सुरम में बाता बरना पबन चल रही है नीचे कलकल कल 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 करती मा गंगा बह रही है इधर देखो तो हुँचे दिब दिब पहाँ परवत मालाएं ऐसे सुन्दर सुरम में वरक्षर मेरा मन लग गया बजन में बईया और मैंने तो दौतस अक्षिन मंत्र का जाब शुरू कर दिया तो आप क्यों नहीं करोगा एक आसी है आस्वन का महीना है भागवत की कथा है इसमें तो आनंद लेना है नारजी के संग हम लोग भी लग जाएं तो हमारे बरज में कहते हैं कि हूँ के संग खर्तुवा में पानी लग जाता है बोलो जाए स्रीक्रिश्ट और गाए की कुछ पकड़ने तो भगतर नवेतर नहीं पार हो जाती है अपनी आत्म का था नारद व्यास को बता रहे है ऐसे द्वादर सक्षर मंत्र का जाप किया और एक पल में अंतरधान भी हो गए मैं तो रोने लगा कहां गए मेरे बगवान जी तो आकास मानी ने कह दिया सक्रदियत दर्शितम रूपम एतत कामा यतेन घर मतकामा शनकईर साधो सरवान मुन्चतर रिच्रयान अभी तुमारे कर्म संसकार से इसे अगली बार मिलेगे और वही दासी का बेटना बच्चा राम दास जब दुनिया मर गई तो ये बनके आया ब्रह्मा का बेटा ब्रह्म पुत्र बना और ब्रह्म पुत्र देवर्शी नारद बन करके देवदत दयमा बीग्णाम स्वरभ ब्रह्म अभिभू से ताम ब्रह्म पुत्र देवर्शी नारद बन सकता है आप बागवत को नहीं लिख सकते हैं और तुम्हें करना कुछ नहीं तुम तो भगवान के अवतार नाराद ने मेरे पिता ब्रह्मा को चतशलो की भागवत का उपदेश किया और ब्रह्मा के चरणों में मैं बैठ्चाता तो ब्रह्मा ने वही भागवत मुझे सुना दी जिसमें चार मंत्रे और मुझे से कह दिया कि अथा हरो भगवती नणां भक्तिर भविष्यति सरवात्म्यन्यकिराधारे इती संकल्प्यवरुन भगवान के चरणों में जीव की भक्ती जगे ऐसा संकल्प ले खर तुमें इसका वर्णन करो बेटे आदेश मनगे वही तसलोकी में आपको बता देता हूँ आप बिस्तार से उसको लिखिए नारजी महराज ने ब्यास जी के हरदे से तीन उगली लगाई और पूरे भागवत का उपदे से उनके हरदे में उडेल दिया ब्यास जी महराज ने समाधी लगाई और चार मंत्रों को अठारे हजार मंत्र कर दिया ये भागवत है किसको सुनाएं भागवत सुनने का अधिकारी को ने बड़ी चिंता तो ब्यास के हरदे से आवाज निकली भागवत को सबसे पहले पढ़ने का अधिकारी वही है जिसने काम क्रोध को जीता है ब्यास के हरदे से फिर आवाज आई और ऐसा व्यक्तित तो संसार में कोई है तो तुम्हारा अपना पुत्र सुकदेव है जिसने काम क्रोध को जीता है क्यों सुकदेव तो जन्म लेती बनको चले गए थे और समाधी में बैठ गए थे निर्विकार निर्विस्टियस निर ब्रह्म की समाधी बड़ी विच्चत समाधी लगी है अब सुकदेव जी को बलाया कैसे जाएं वो तो निर्गुन ब्रह्म की समाधी में बैठ तो भागवत के मंत्रों में इतनी ताकत है बड़े-बड़े समाधिस्तों की समाधी खुल जाए जम मेरे तिर्ची चितवन वाले टेड़ी टांग वाले त्रिवंग लले तर गोविंद की जहांकी का बर्नन होता है तो बड़े-बड़ों की समाधी खुल जाते है अभी आठ नवंबर से मैं हरिद्वार में कर रहा हूं कथा हरिद्वार की कथा में संत बहुत आते हैं सुनने और कभी-कभी जब गोविंद की जहांकी का स्वर लहरी में गान होता है तो बड़े-बड़े मंडले स्वर ठंका मार के नासते हैं बोलो जासरे कृष्ट व्यास के सिष्यों ने सुकदेब के संमक जाकर के मंतर गाए उन्हों मंतरों को सुनकर के सुकदेब की समादी खुली वो दोड़े-बड़े व्यास के पास आकर बोले मुझे कृष्ट ने का थासरा आई है प्रेम से बोलो जैसरी कृष्टन है ये कैसे पता चले यदि दूसरा कोई बोल दे और दूसरा कौन हो सकता है ग्यानी राजा जनक इनका नामे बहुलाश्ट जनक महराज के वन्ष्ट में बड़े ग्यानी जनक हुए एक जनक महराज निमी हुए जनके यहां पर नभी योगे स्पर गए थे एक जनक महराज वो हुए जनकी बेटी जान की थी उनका नाम था सीरत दुज और एक जनक यह हैं जनके यहां सुकदेब जी अद्धेन करने गए बहुराश्ट अब शुकदेब जी तो लंगोटी भी पहनते नहीं थे तो लंगई बावा थे लिगंबर और जाकर के खड़े होगे जनक महाराज के द्वार पर सेना पती ने पूछा किसे मिलना है बोले हम व्यास रंदन शुकदेब हैं वेदानत पढ़ने आये हैं पताजी ने बेजा जनक महाराज से पूछी है क्या ये सुअब सर मुझे प्राप्त होगा जनक के पास में ब्यास्ती ने सूचना विजबा दी थी मेरा पुत्र आ रहा है पढ़ने अच्छी तरह परिक्षन लेना पास होना चाहिए जनक ने कहा जाकर के उनसे बोल दो कि अभी टाइम नहीं है तीन दिन तक दौर पर खड़े रहे हैं दौर के सामने बालू में तप्ती धूप में सुगदेब जी नंगे बदन खड़े हैं और तीन दिन नहीं पास दिन तक खड़े रहे पर क्रोध नहीं आया आजकल के ग्यानियों को आप आपकी जगे तुम कह करके देखो क्रोध के मारे आग बबुले हो जाते लेकर जो सक्चे ग्यानिय हैं वो बड़े सरल होते बड़े सहज होते मेरा जीबन संतों के प्जीच में बीता है शामी करपात्री जी महराज अनंतस्त्री शामी अखनान अनंद सरस्ष्वती जी महराज पुझ डौंगरे जी महराज अभी बरत्मान में पुझ मुरारी बापू उस घ्रमेस बाई हो जाति इनमें कुछ विरक्त कुछ सद्ग्रहस्त संत है कैसा निर्मल जीवन पुझ बाबा रामदेब जी महराज सरणता सहजता ये व्यक्तित तो होता है संत का जेनक ने खाँ जांकर कर शुकदेब के चहरे को देखो उनके चहरे पर यदि करोध की मुत्रा दिखाई दे तो वापस करते ना बोले महराज मैंने बहुत संत देखे पर ऐसा नहीं देखा ये पांच दिन से दूप में खड़ा है तपती बालू में ब्रह्मचारी लेकिन चहरे पर मैंने जरा भी करोध नहीं देखा जनक की आँखों में आस्वा गए माफ करना महराज आपके पतासरी की आग याए मैं परिक्षा ले रहा हूँ सुकदेब जी को अंदर बिठा दिया बोले अंदर बैठी ए ठीक है भी तीन दिन टेम नहीं है जूले पर याँ बबबब बबब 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 बबड़ जाई है सुकदेब जी को जूले पर बिछा करके चले दे एक से एक संदरी अपसराओं ने सुकदेब को घेर लिया कई तो बिलकुल आलिंगन करके बगल में बैठ गई पर सुकदेब के चहरे पर मन में कोई विकार नहीं आया जैनक अगर के चरनों में गिर पड़े मुझे माफ करिये मैं आपको विदानत नहीं पढ़ा सकता सुकदेब जी बोले क्यों त्योंकि विदानत का ससत हर्सताक्सर तो आप है महराज आपको कोई क्या विदानत पढ़ाएगा बस मुझे माफ कर दीजिए मैं ये नहीं कर सकता ऐसे मुपदेश किया और व्यास जी के पास में सूचना पहुचाई महराज आपके पुत्र ने काम, क्रोध, लोब, तीनों को जीता है इसको इस परस भी नहीं बें शुकदेव जी महराज व्यास जी के पास में आये व्यास ने उनको भागवत पढ़ाने से पहले कौपीन वंत बनाया कौपीन पहनाई राजा परिक्षित को साथ दिन में मरने का शाप जब लगा कोई बड़े-बड़े संत भी निर्णे नहीं कर सके के साथ दिन में परिक्षित को मुक्षि कैसे मिले भगवान सुकदेव जी पदारे और ऐसी भागवता मुर्द की आउसदी पिलाई के साथ में दिन ही परिक्षित को मुक्षि मिल गया साथ में दिन गोविंद को पादिया बोले परिक्षित कौन है पुर पंडबों के पौत्र हैं परिक्षित चेंग यदाम्रदे कौरबसंगयाराम बीरे स्वथो बीरे गतिवन गतेशू ब्रगोदराविद्ध गताविमर्शं भगनोरुदंडे धृतराष्ट पुत्रे बहुत संदर भाव हैं कौरब पंडबों का युद्ध चल रहा था सभी कौरब प्राय हमारे जा चुके थे कौरबों में दुरियोधन और पंडबों में भीमसेन का अंतिन गदा युद्ध चल रहा था और महराज भीमसेन ने अपनी गदा से दुरियोधन के जंगां को तोड़ दिया और जैसे दुरियोधन के जंगां को तोड़ा अबे पड़े हैं रनभूमी में एक एक पल गिन रहे हैं अपनी मौत के उसी समें दुरूना चार्ज का बेटा सुत्थामा आया आकर के दुरियोधन से बोला मित्र तुमारी ये दुरुगती किस ने की तुमारे साथ में दुर बिबहार किस ने किया बोले मैंने तुम से आस तक जीवन में कुछ नहीं मागा लेकर आज मागना चाहता हूँ जिनात्री में हम पंड़मों को मार देंगे आप चिंता न करें ये वाई चित्र है आप न करें जिनता परजा को राखे साईया मार सकहिना कोई बार निबा का कर सके जो जगवेरी हो हमारे मन में विश्वास नहीं है इसलिए हम भटकते हैं मेरे गोविन ने जिसकी रक्षा का महार अपने हाथ में ले लिया उसका बाल बाका कौन कर सकता है आप तो जानते हैं महाभारत का युद्ध शरद रितू में हुआ है जाड़े की भैंकर रितू में हुआ सरदी में हुआ और वो भी पाउश महीना में हुआ भगवान ने गीतना सुनाई थी अगहन के मास की सुक्ल पक्षी की एकासी को और अठारे दिन तक महाभारत चला यानि के पाउस के आदे महीना से भी जादा भैंकर ठंडी और कुरुक्षित्र का मैदान साँ साँ करके चल लेए ठंडी हवा अब दिन में युद्ध करते थे रात को अपने टेंट में लगे थे उसी में सोते थे पंडब अपने कक्ष में सो रहे हैं द्रोपदी के पाँच बच्चे भी सो रहे हैं द्रोना चार्ज का बेचा स्वत्थामा हाथ में दंश्मान तलबारादी लेके गया रात्री के बारएमर्ज के महत्मा अर्ज्व की नीद कुली तो अर्ज्व ने देखा साइशाह Wilson करके बड़ी थंडी हवा चल रही है और ऐसी थंडी हवा में कुरूक शित्र के मैदान में रात्री के तकरीबं साड़े बारे बजे अपने हाथ में चड़ी लेकन हाथ में डंडा लेकन के कृष्ण पांडवों के कख्ष के द्वार पर उनकी रखवाली में दर्वान बन करके खड़े को ने अरजुन ने देखा भगवान खड़े ते पीतां बर पहने और उपर की चादर उड़ी जा रही थी केशब आप इतनी भीष्ण थंडी और इतनी थंडी हवा आंधी और आप महल के द्वार पर खड़े हैं इस टेंट के द्वार पर हमारे कक्ष के द्वार पर क्यों भगवान बोले नीद आती है तुम्हे अरजन बोले बाग दोर जब आपको सौप दी तो हम तो सोएंगे कर नहीं हैं के काहू के बन भजन को काहू के आचार ब्यास भरो से कुमर के सौबत पाम पसार जीवन की बाग दोर तुम्हें सौप दीखने हैं हमें चिंता क्या है भगवान का मुझे लगता है आज इस कक्ष में तुम्हें नहीं सोना चाहिए और पांचों पांड़म को साथ में ले करके कृष्प ने दूसरे स्थान पर चले गए लेकन दुरोपदी महरानी के पांच बच्चें महीं सोते रह गए रातरी में स्वत्थामा आया हाथ में तलबार धंसमान आदी सब लगे थे और सोते हुए दुरोपदी के पांच पत्रों को उसने पांड़ समझ लिया पांचों का सिर काट दिया और सोचा दुरी ओधन कहेगा इतने बड़ा कांड करके आए प्रमान किया तो पांचों का सिर थैला में रख लिया दोड़ा दोड़ा दुरी ओधन के पास में गया दुरी ओधन बोले क्या हुआ बोले मेत्र बास खतम कर दिया काम काम कर दिया तुम तो ऐसे बोले जैसे गाजर मूली काट के आए हो के अरे पंड़मों को मारना इतना सहज है मुझे मालूम था तुम विश्वास नहीं करोगे तुम कहों के पंड़मों को मैं मारी नहीं सकता इसलिए पंचों का सिर्थ थैले में रखके लाया हूँ अच्छा और प्रकास में आकर के जैसे थैले से निकाल के दिखाया दुर्योधन बोला पागल ये तो द्रोपदी के बच्चों के सरें यद्यभी वो बच्चे भी बड़े बीरित पराक्रमी थे लेकिन तुने क्या किया तुने तो ना समझी कर दी गुरुपत्र अरे हमारे वंस में कोई बचा नहीं कम से कम द्रोपदी के पाँच बच्चे रहते तो हमारा वंस आगे तो चलता कोई रात तरपण करने वाला तो रहता तुने तो सब खतल कर दिया गोल वैया अंदे राथा लंबे तकड़े सोय थे मैं सोचा पांड भी होंगे दरियो धन जमीन पर गिर्पणा मर गया प्राण निकल गए द्रोपदी ने सुना बहुत रोई कि माता सिसूनाम निधनाम सुतानाम निसम्य घूरं परितप्यमाराम क्या बिगाना था मेरे बच्चों ने क्यों मार दिया आखिर असुतामा ने उन्हें अरे गुरु पुत्रों ने यह गलती क्यों की द्रोपदी खड़ी हो जाएं फिर रोएं खड़ी हो जाएं फिर रोएं गिर पड़ें शेक्ड नारी यहां आ गई गए देखो छोटे बच्चे क्यों मार दिये अर्जुन ने अपने गांडीव को होटा करके प्रतिग्यां कर ली दे भी तुम्हारे पांच पत्रों को मारने वाले पापी अस्वत्थामा आखास माताल में कहीं भी होगा मैं छोड़ नहीं सकता है और घंडीव हात में लेकर के मारने के लिए महत्मा अर्जुन दोड़े तो आगए अस्वत्थामा दोड़ रहा है पीछे अर्जुन बैठे क्रिष्णा अर्जुन दोड़े चला रही है और अस्वत्थामा ने देखा कि मुझे मारन डालेगा उसने ब्रहमास्त चला दिया और अखाश मार्ग में ब्रह्मास्तर को आते देखा अर्जुन ने कहा करेंगा यह कितनी बड़ी नासमझी कर दी इसने नासमझ रहे ब्रह्मास्तर चला दिया कचो तो मियां बाबरे कचो पी ले भांग द्रोना चार ये नहीं सारे अस्तर पांड़मों को सिखाए थे पर अपने बेटे को नहीं सिखाए गा जिसे आदमी का बात-बात में बी-पी-हाई हो जाता हो बात-बात में क्रोध जिसकों आता हो उसके हाद में बंदू को दे दो के तो काम गड़बडी करेगा ना दुनिया का सबसे बड़ा जो ना समझ रास्त है वो हमारी पड़ोस में ही तो है और उसको फिरकनी हाथ लग गई है अब बार-बार कहता है चलाओ चलाओ अरे रहंदे भाई मत चला दे ना समझ विक्ति के हाथ में तलबार दोगे तो नाग पर मक्षी भी बैठनी के तो तलबार सही मारेगा पंडब कौरमों को जब दोना चार्दी ब्रहमास्त्र की सिक्षा दे रहे थे तो छुपकर इसने चलाना सीख लिया लोटाना फिर भी नहीं जानता और जैसे ब्रहमास्त्र को आते हुए देखा अगोविंगर से बोले प्रभू कुछ करो कृष्ण कृष्ण महाबाहो बक्ता नाम अभयंकरह तुमे को दही माना नाम अपवरगोसी संस्रते कुछ करो करें यह यह क्या कर दिया इसने यह जो परमान अस्त्र होते हैं वो ब्रहमास्त्र का ही रूप है और इसका सबसे पहले निर्मान हमारे रिशियों ने किया था रिशिय का मतलब होता है जो रीसर्च करे जो नई नई खोज करे वो रिशिय है आप जानते हैं आज से 49 पचास लाख बर्स पहले सबसे पहला हवाई जाज भारत ने बनाया था रिशी करदम ने तकरीबन 49 पचास लाख बर्स पहले की बात रहता रिशी विश्वामित्र रिशी वालमी की रिशी करदम ये सब विज्ञानिक रिशी है प्रामाण में लिखाएगा सीताराम गुनक ग्राम पुन्यारन्य बिहारिलव बंदे बिशुक्त विज्ञानव कभी स्वर कभी स्वरव बंदे बिशुक्त विज्ञानव ये बिशुक्त विज्ञानी है रिशी वालमी की और रिशी वालमी की ने तो राम के पुत्रों को ऐसी तालिम दे दी महराज कि वो हनुमान जी पबन तने बल पबन समाना पबन पत्र हनुमान उड़ गए आकास में परबत ले आए राम के बेटें लवकुस ने जो वालमी की मुनी के सिस्चे हैं दोनों ने हनुमान को रुसी से बांद के खम्मे में लटका दिया खम्मे से बांद दिया जान की अम्मान ने का क्या लाए हो बोले बंदर लाए है खेलने के लिए हनुमान जी बोले अच्छा भरजी महराज बड़े पराक्रमी उनको बांद दिया लखन जी महराज बोलते थे मैं ब्रमान्ड को खाड़के वो गेंद के जैसे ब्रमान्ड फैक दूँ उनको भी लाइन में लगा दिया ये तो भाग गया था था कि राम जी वह नहीं गए थे नहीं राम जी को भी चंदा तारे दीख जाते बोलो जैसरी कृष्णा ऐसे राम के पुत्र हैं दौनों लवकुश और भगवान राम ने कहा था कि राम से स्रेश्ट के राम का पुत्र तभी हो सकता है जब उसकी आँखें रिशी वालमी की के आस्तरम में खुलें ये विज्ञानी थे रिशी वालमी की वालमी की हुए विश्टामित्र जी हुए रिशी करदम जी हुए जमदगनी हुए रिशी दुरवासा जी हुए हाँ रिशी भगू जी हुए ये सो विज्ञानिक संते हैं इन्होंने विज्ञान का आविसकार किया और ये कि उन रिशियों को पता चल गया था कि विग्यान में विकास तो है पर बिनाश भी होता है इसलिए तकरीबन साड़े पांच हतजार बर्स पहले रिशियों ने मना किया और उन्हें धीरे धीरे रोका रिशियों के विग्याने के युग का अंतिम युद्ध था कौर्ब पंडमों का युद्ध महा भारत और महा भारत के बाद तो रिशियों ने स्टॉप लगा दिया नहीं विग्यान नहीं चलेगा प्रकृती से जुड़ कर के चलो और वही रिशियों की पुष्टकों में खोज किया हुआ विज्ञान का आविसकार आज से तक्रीबन दो सो बर्स पहले वो पुना थोड़ा थोड़ा सलगने लगा एगलेंड के अमरेक और अमरीकन और येरोपियन देशों के अंग्रे जोने नालंदा विश्च विद्ध्याले से उन पुस्तकों को फिर निकालना जरू किया और हमारे उन वेदों के इतिहासों से विज्ञान के रिशियों की रिसर्च का अद्यन किया और आज वही विदेशी लोग विज्ञान के सिर्मोर गुरू बन गए ये उन्ही विग्यानिकों का कहना है कि ये देन सब भारत के रिशियों की है बोलो जैसरी कृष्टना तो ये बाएब ये ये ब्रमास्त्र सबसे तेज समाना जाते है उसी को हम कल जुग में अभी परमानू अस्त्र बोलते है जो बहुत विचित्र होता है, विक्रत बना देता है मैं क्या करूँ इसने ब्रमास्त्र सरा दिया बगवान बोले, चिंता मत करू अरजन बिसस से विसमाय उज़ादम विश्पी आउशधी विशही होता है कभी कभी विश्की आउशधी विश्पी होता है कांटे से कांटे को निकालते हैं अज़ा किसी आदमी को काला नाग डस दे उसको तुरंट डॉक्तर के पास ले जा जिन्दा करना है बचाना है तो डॉक्तर के पास ले जा और निश्चत रूप से मारना है तो जालत मुछ बालों के पास ले जा बोलो जो स्रीकृष्णा और डॉक्टर के पास आप ले जाएंगे बचाने के लिए तो डॉक्टर उसको जहर का इंजेक्शन लगाता है और जहर से जहर टकराके आदमी ठीक हो जाता है लोहे से लोहे को काटते हैं काटे से काटे को निकालते हैं भुर्मास्त्र को शन्त करने का तरीका भी ब्रमास्त्र है अर्जुन ने अनुषंधान करके भुर्मास्त चराया और दौनों टकरा के शन्त होके जमीन पर गिर पड़े दौड करके देवी द्रोपदी के पास में लाए यह तुम्हाने पांच पत्रों को मारने वाला पापी अस्त थामा है मरतु दमने तो इसको दूँगा मरना तो इसको सुनिश्चित है लेकिन तुम बताओ कैसे मारे है बताओ तुम बताओ इसको मारा जाएं कैसे अबाचचा सहंत्यस्य बंधना ने नमसती मुच्यता मुच्यता मेशक ब्राह्मनों नितरां गुरो द्रोपदी बोली मत मारो अर्जुन ने कहा क्यों अरे सोते हुए तुम्हारे निरपराद बच्चों को इस दुष्ट ने मार दिया और एक नहीं पांच पांच बच्चे मार दिये तुम कहती है उसको छोड़ दो अरे कम से कम मुझे ये विश्वास्त न है कि मेरे पांच पती है मेरे पांच बेटें मारे गए पर मेरे पांच पती तो सुरक्षत है ये तो अपनी मा का एकलोता बेटा है और इसके पिता इसकी माता के पती को आपने युद्धमे मार दिया रोनाचारज को और एकलोते बेठे को भी मार दिया तो इसकी माता गौतमी कितनी रोई गी उनकी स्तति क्या बनेगी सोचो ब्राह्मन तो गुरू होता है और यदि आप इसको मारना चाहते हैं तो मारी ए, मुझे इंकार भी नहीं ए लेकिन मरी एक सर्त है अरजनों बोले, तुम जो सर्त रखोंगी, हम मानेंगे लेकिन इसको मॉर्तथन्ड नहीं देंगे द्रोपधिय, बोली तो इसको मारो, मै मना नहीं करती हो पर सर्थ ये है, इसको मारने से मेरे पॉंचों बच्चे यदि तुम जीवित कर सकते हो तो इसको मार दो, पर इसके मारने के बाद भी मेरे पॉंच बच्चे तुम जीवित तो नहीं कर सकते हो, पर एक ब्रहमन को मार कर ब्रहम्हत्या मोल क्यों लेना चाहते हैं। अर्जुन ने युदुश्टर की और देखा भाई जी आप बताईए क्या करना चाहिए युदुश्टर जी बोले देख लो भाईया धर्म गरंतों में जैसे लिखा हो कोई गड़बर न हो जाए कहीं ब्रहमन तो है वो ठेरे धर्मराज बड़ी समस्या भीम सेरे से पूछें मजले भाईया आ आप क्या कहते है इसको मरतोदन देना चाहिए के नहीं एश्वट्हामा को मारना चाहिए के नहीं भीम शें बोले तुन छोड़ दिया तुम्हे मार डालूँगा इसको मरतोदन मिलना चाहिए नकल सहदे बोले भाईया ठीक कह रहे हैं दुरुपदी कहती है मत मारो भगवान वहीं खड़े थे द्वारे कदीस बोले हम से कोई पूछता ही नहीं है तो हम काई को बोले बिना पूछे किसी को राए मत दो और कोई अन्याय से पूछे तो बिल्कुल मत दो अर्जुन ने तुरंत कृष्ण को प्रणाम किया ध्यान से सनना केशफ में बहुत दर्म सिंकट में पड़ गया इसने पांस-पांच बच्चों को सोते हुए निरपराद बच्चे मारे हैं इसको मरतुदन्ब तो मिलना चाहिए न लेकन दरोपदी कहते हैं मत मारो भाया युदुष्टर कहते हैं देख लो बीमसन कहते हैं जरूर मारो चोटे बाई अनमोदन करते हैं मेरा मारे दर्सन करो मेरे सद्गरू भगवान ने का देखो एक मात बताते हैं हम अब तुम मेरे बुआ के बेटे हो इसलिए मैं कुछ कहूँ ऐसा नहीं तुम मेरे सिस्चों इसलिए मैं तुमारा पक्ष लूँ ऐसा नहीं जो धर्मनीती है वो मैं तुमसे कहना चाहता हूँ अर्जुनों बोले बताईए भई या सास्तर की धर्मनीती कहती है कि ब्रह्म बंधुर्नहं तब्यव आतताई बधालहन मयवववयमानातं परिपाई अनुशाशनं धर्मनीती कहती है ब्रह्मन कैसा भी क्यों नहो उसको मृत्दंड देना मना है बध्यान से सुना भगवान कहती है सास्तर की नहीती है ब्रह्मन कैसा भी क्यों नहो उसको मृत्दंड देना मना है और बालखों का हद्यारा कोई भी क्यों नहो उसको छोड़ना मना है बालकों का हत्यारा कोई भी क्यों नहो उसको मृत्युदंद देना चाहिए और ब्रहाम्मन कैसा भी क्यों नहो उसको मृत्युदंद नहीं देना चाहिए अब जो तुम्हारी इच्छाइसो तुम करो एक और बाद द्रोपदी तुम्हारी पत्नी है उसकी बात तुम्हें माननी चाहिए युदिश्थिर तुम्हारे बड़े भाई हैं उनका अनमोदन उनका अफिर बात लेना ही चाहिए भीमसें गलत क्यों बोलेंगे बड़े भाई है नकुल सहदेव तो सेवा करते हैं उनकी बात में सत्यता है और मुझे तुम से क्या लोब है मैं जूट क्यों बोलूँगा इसलिए मैं जो कहता हूँ वो करो द्रोपदी जो कहती है अवस्र करो युदिश्थर जो कहती है उसका पालन करना ही चाहिए बीमसें जो कहते हैं जरूर मानो और तुम जो चाहते हो वो तो हो नहीं जाहिए सब लोग चुपचाप खड़े हैं बीमसें ने ताली बजा दी और हस करके बोले है नियाए अधिस जी प्रणाम करता हूँ आपको क्या जज्जमेंट दिया है और आप जैसे नियाए अधिस दोच्यार पैदा हो जाएं तो नियाए विवस्ता तो फिर पानी में जाएगी भगवान ने का भी हम दादा कभी दिमागी कसरत भी कर लिया करो और मेरे मुख से जिसने गीता को सुना है न उस अरजण को इस से जादा कुछ भी बताना जरूरी नहीं है अब मारना भी नहीं है छोड़ना भी नहीं है मारना भी है और छोड़ना भी है लो करें किया अर्जुन ने भरी सभा में क्या किया मालू है अर्जुन ने भरी सभा में अस्वत थामा की आदी डाड़ी मूड़ दी आदी मूचे मूड़ दी आदे सिर्के बाल मूड़ दी और उसके मस्तिस्क में ब्रम्मतेज की मनी थी मनी जहार मुर्धन्या उस मनी को उसके मुकुट से मातेश्य निकाल कर धक्पे देखकर समा से बाहर निकाल दिया ए सही ब्रह्म बंधूनाम बधोनान्यूस दिदैकर प्रश्न मुद्धु धन्ड देने से नहीं है मारने में लगता क्या साथ-ाठ ग्राम की गोली होती है मार दो आदमी खतम यह कोई मौत है समाज में जिसकी प्रतश्ठा है समाज में जिसकों लोग आदर से देखते हैं उस व्यक्ती का भरी समा में सामाज एक बहिसकार कर देना इससे बड़ा मर्थ धन्ड दूसरा हो ही नहीं सकता प्रेम से बोड़ो जैसे कृष्णा अरे गोली से मारोगे तो एक सेकंड में आदमी खतम लेकिन समाज में अपमानद करके जिसका बहिसकार किया जाता है ना वो आदमी दिन में पचास बार रोज मरता है वो पलपल मरता है मरतुदंड दे भी दिया और मारा भी ने अस्वत्थामा के मन में तो एरश्या आ गई है हमारे जीवन का सबसे बड़ा दरगुन है एरश्या और आलस्या आलसी मत्बर आज भारत की जो ये दुरगती हो रही है ना इसका मूल कारण ये दोनों ही है जापान तीन बार खत्म हो गया लेकिन तीनों बार दमदारी से उठा जापान में लोग क्या करते हैं मालूम है हर्ताल करते हैं तो आठ गंटे की जगह बीस गंटा काम करेंगे यहां बाद लेंगे काली पट्टी और बीस गंटे काम करेंगे मालक कहेगा अरे भाई अरे अम सौरी अरे गलती हो गई भाई तुम्हारी सम्मांगे मनजूर भाईया बिमार हो जाओगे अम मत करो बास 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 तुम्हारी मांगे मनजूर इस तरीका है महां हरताल का हमारे हरताल करेंगे तो जिस फैक्ट्री में काम करते हैं पहले उसी को तोड़ेंगे सरकारी बाहनों में आग लगाएंगे भारत माता के सपूत तायर जला रहे हैं बसने क्या बिगाड़ा जी आपका सरकारी संपत्ति उसको नुकसान क्यों रेल में आग क्यों ये पद्धती जब तक इस राष्ट की बनी रहेगी ये राष्ट कभी उन्नत नहीं हो सकता ये कंफर्म है बोलो जह स्रीकृष्ण राष्ट प्रेम होना चाहिए राष्ट्रियता होनी चाहिए आप तीस बरस से नूकरी कर रहे हैं वेरिका का नियमे आप तीस बरस से नूकरी कर रहे हैं और आज आपको छोटा सा कार्ट दे दिया बोले कल से मत आना क्यों काम नहीं है आप रपोर्ट नहीं कर सकते आप आंदोल नहीं कर सकते आप अड़ता नहीं कर सकते करो तो करो एक सेकंड में अंदर डल देंगे शुविदा यह है कि जब तक आपकी दूसरी नौकरी नहीं मिल जाती आपको सरकार भोजन देगी कार्ड मिल जाएगा किसी विरेश्टरा पे जाके उस कार्ड को दिखाओ फ्री भोजन करो जब तक सर्विस नहीं मिल जाती आप हड़ता नहीं कर सकते थोड़ फोड नहीं कर सकते राष्ट उन्नत बनता है इर्शा से काम नहीं चलेगा आणस से नहीं काम करिये कर्म से ही सब कुछ मिलता है नाभुक्तम शीयते कर्म जन्न कोट सतई रपी अवस्यम एवभुक्तव्यम कर्तम कर्म सुभा सुभा आलसी आद्मिन अपनी उन्नती कर सकता है राष्ट की तो कर ही नहीं सकता उसने कहा मैं पांडवं के वंस को निर्वंस कर दूँगा है हई कोन है पांडवं के वंस में बचा ही कोन है एक बेट अभिमन्म नियु था अरड़न का वो युद्ध में मर गया और पांस बेटे और थे द्रोपदी के कल मैंने मर दिये अब पंड़मों के बाद तो उनका बंस निर्वंस ही हो गया न जी अस्वत्थामन का नहीं नहीं अभिमन्यों की मौत के समय मैंने सुना था उसकी पत्नी गर्वबती है और अभिमन्यों की जो विद्वा पत्नी सगर्वा है यदि उसके गर्व के बच्चे को गर्व में निष्ट कर दिया जाए तो पंड़मों का वंस निर्वंस हो जाएगा इतना घिनत इतना छोटा विचार उसके मन में आ गया है उस निवास नीच कर दूती कभी कभी व्यक्ति मुची कद्दी पर बैज कर भी सोच बड़ी नीची रखते है कभी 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 निमन परिवार में जन्म लेने वालों की सोच बड़ी उची होते है यही देवत तो है यही दानवत तो है और अभिमन्यों की विद्वा पत्नी पती की मृत्यू के समें उसके गर्व में नौ महने का बच्चा था और आज वो नौ मास उल्न कर रहा है अपने आस्त्रम में बैठें बैठें अस्वत्थामा ने ब्रहमास्त्र चला दिया मंत्र में आस्त्र और जैसी ब्रह्मास्त्र जिस पर चलाए गया उसी को दीखेगा अभि मन्नू की पत्नी उत्तरा सगर्वा दोडी-दोडी कृष्णु के चरणों में गिर पड़ी कि पागी पागी महायोगिन देव देव जगत्मते नान्यम कदवयं पस्ये यत्रमर्त्यू परस्मरं ये गोविंद रक्ष्या करो ये मुर्णी तर बचाईए मुझे कामम तहतु माम नाथ मामे गर्भो निपात्यताम ये ब्रह्मास्त्र आ करके मुझे जे राखें भस्म कर देए इसकी चिंता नहीं है पर मेरे गर्भ के बच्चे को बचाओ मुर्भी धर ये गर्भ का बच्चया नष्ट हो गया तो पांडवों के बंस में कोई तरपन करने वाला नहीं बचेगा अब आप सोचें कितनी तीप्रगती से ब्रह्मास्त्र चलता है और वो आ रहा है उत्तरा रोती रोती गोविंद के चरणों में गिर पड़ी कहते हैं भगवान महाभारत में दोई बार रोए एक बार जब अविमन्यों निहत्थे को इन कौर्वों ने अखेला करके निर्देता से मारा तो मेरे गोविंद अपने आंसमों को रोक नहीं सके और एक आज अस्वत्थमा की इस गिनास पद सोच पर रोए इस बच्चे ने किसी का क्या बिगाड़ा है क्यों कोई इसको मारना चाहता है भगवान ने का बेटी तो बिल्कुल चिंता मत करें मैं सुरक्षा करने का प्रियास करता हूँ और ब्रमास तो उस गर्व के बच्चे के विराश के लिए आ रहा है क्रिष्ण ने सुक्ष्मरूप लिया और उत्तरा के गर्व में ही प्रगट हो गए बोलो जैसरे क्रिष्ण एक रूप से बाहर खड़े हैं भगवान कुछ ओठ है ला रहे हैं कुछ मंत्र सा पढ़ने का नाटक कर रहे हैं लेकिन अंगुष्ठ मात्र के बनकर कृष्ण उधर में चले गए ऐसा लिखाएगा अंगुष्ठ मात्रम पुरुशं बशंतम और गर्व में जाकर के मेरे परमात्मा ने जो गर्व का बच्चा है उसको चारों तरफ से कवच से ढख दिया स्रीमत दिर्गचतुर्बाहुम चार भुजा धारन कर ली और अपनी गदा को प्रभू ने उस बच्चे के चारों तरफ सुदरसन चक्र की भाती गुमाया गर्व में अंदर पेट में और ब्रमास्त्र से बच्चे की रक्षा कर दी शौनकादीरीसीं बोले यह तो बड़ा भारी आस्रज है भगवान ने गर्व में रक्षा करी सूत जी बोले आस्र तो है इने और आस्रज है भी बोले क्या आस्रज है और क्या नहीं है तो सूत जी बोले भगवान ने गर्व में प्रगट होकर के बच्चे की प्रान रक्षा करी यह आस्रज नहीं है जो घटगट में बास करते हैं वो किसी की रक्षा कर ले इसमें क्या आस्सर्ज है परमात्मा ने गर्व में प्रगट होकर के बख्षें की प्रान रक्षा करी ये आस्सर्ज नहीं है इरिशियो आस्सर्ज तो ये है कि गर्व में रहने वाला वो बालक कितना बड़ा भग्यवान है जिसने दुनिया में जन्न बाद में लिया भगवान का दरसन पहले कर लिया गर्व में गोविंद को देख लिया और उसी बच्चे का नाम परिक्षित है परित्व इच्चती की परिक्षित है इसी बात की परिक्षा उसने जीवन भर करी कि वो परमात्मा कहें जिसने मुझे गर्व में बचाया था परित्व इच्चती ये इच्चा रखी उसने जीवन में एक बात कहूंगा जैसे जीव की कोई चाला की भगवान के सामने नहीं चलती वैसे भगवान की कोई चाला की भक्तों के सामने नहीं चलती ओ कितना ही नाटक कर ले, कितना ही प्रयास कर ले प्रभू रक्षा कितना ही वेश बदल ले भक्त सब समस्ता क्योंकि उसकी आँखों में बक्ती की दुर्बीन लगी है और माता कुंती ने कृष्ण के इस दृष्च को प्रतक्ष देखा कृष्ण की भुवा भी लगती है कुंती और कुंती ने जो इस ततिगाई है वो गजब है